हेलो एवरीवन, कैसे हो? स्वागत है आपका अपने YouTube channel mathematics with Yogesh Phogat में। तो आज का जो टॉपिक है हमारा eleventh class limit and derivatives, ठीक है। लिमिट और डेरिवेटिव पे हम आज चर्चा करेंगे। प्लस वन क्लास के एलिमेंट में से हम ये टॉपिक उठा रहे हैं। तो लिमिट के बारे में पहले हम चर्चा कर लेते हैं। दो टॉपिक है हमारे पास, एक तो लिमिट और एक डेरिवेटिव, ठीक है। तो आज हम लिमिट के बारे में चर्चा करेंगे। तो लिमिट क्या है? Limit of a very important concept in the study of mathematics calculus. जो लिमिट है वो किसका है? कैलकुलस का पार्ट है, ठीक है। किसका है? कैलकुलस। मैथमेटिक्स में कैलकुलस होता है, तो कैलकुलस का जो पार्ट है वो एक इम्पोर्टेंट रोल होता है लिमिट का। तो इसमें लिमिट में हम क्या क्या कर सकते हैं, कैसे होता है और लिमिट क्या होती है, इसके बारे में जान लेते हैं। जैसे हमारे पास कोई भी फंक्शन है, ये एक फंक ये ले लिया एक लाइन और फंक्शन लिया हमने कोई भी एफ ऑफ एक्स, ठीक है। कोई भी एक फंक्शन लिया एफ ऑफ एक्स, इसके बारे में हमें मान लिया एक्स स्क्वेयर एक फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे हमें एक पॉइंट लिया है x is equal to a, ठीक है, x is equal to a. तो ये एक लाइन है हमारे पास, रियल लाइन, इस पर कहीं ना कहीं एक पॉइंट ए होगा, ये रहा ए पॉइंट, ठीक है। इस पॉइंट पे हमें ये चेक करना है कि जो एक्स स्क्वेयर है, यानी कि ऐसे अलग अलग फंक्शन होंगे हमारे पास, ठीक है, trigonometry function, algebra function, inverse, बहुत सारे फंक्शन होते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ये देखना है कि इसका जो नेबरहुड है, नेबरहुड क्या है, ए है। ए के नेबरहुड क्या होंगे हमारे पास, मान लो ये ए है हमारे पास, यहाँ हमें पता है ये क्या है, राइट हैंड है, ठीक है, और ये लेफ्ट हैंड नेबरहुड है। तो राइट हैंड और नेबरहुड में कितना बड़ा इंटरवल हो या कितना भी छोटा, मान लिया इतना बड़ा भी इंटरवल हो सकता है और इतना छोटा भी इंटरवल हो सकता है। तो यानी कि लेफ्ट में जब काम करेंगे तो लेफ्ट हैंड बोलेंगे और राइट में काम करेंगे तो राइट हैंड बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि अगर इसका ग्राफ देखें हम, कोई भी फंक्शन हमें गिवन होगा उसका ग्राफ अगर क्या हो, मान लिया इस इंटरवल के अंदर है, ये ग्राफ है हमारे पास, तो ये ऐसे बन गया, ठीक है, एक्स स्क्वायर का ये ग्राफ ऐसे बनेगा। तो ये देखें कि यहाँ से यहाँ तक ये ग्राफ है वो ब्रेक नहीं हो रखा, ठीक है, आगे भी बढ़ा सकते हैं इसको, और या फिर इस इंटरवल के अंदर भी मान सकते हैं इसको, यानी कि ये टूटा हुआ नहीं है, ब्रेक नहीं हो रखा। तो यानी कि लेफ्ट में और राइट में और फंक्शन पे, पॉइंट पे, पॉइंट फ़ंक्शन क्या कर रहा है, कंटिन्यू चल रहा है, तो कंटिन्यूस चलेगा तो उस फ़ंक्शन को हम क्या कहेंगे, कंटिन्यूस फ़ंक्शन कहेंगे, ठीक है। और लिमिट हमें कैसे चेक करनी है, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट और एफ ऑफ ए। अगर तीनों पे अगर ये बात बराबर आ जाए, लेफ्ट हैंड साइड की जो लिमिट है हमारी वो राइट हैंड लिमिट अगर बराबर आ जाए और एफ ऑफ ए अगर बराबर आ जाए तो फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। बट ये बात बाद की है। अब बात आती है लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, यानी कि हम क्या होगा, हमारे पास जो भी फंक्शन होगा उसमें हमें लिमिट लगानी है और वो फंक्शन अगर क्या मिल जाए हमें, कोई भी फाइनाइट वैल्यू आ जाए, फाइनाइट वैल्यू, तो हम उसे क्या कहेंगे कि वो लिमिट क्या कर रही है, एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या होगा, हमारे पास हम लिमिट को कैसे लिखते हैं, फंक्शन को कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे limit x tends to a f of x. ये जो एक्स एरो लगा के ए है, इसका अर्थ क्या है, एक्स टेन टेंस टू ए, यानी कि एक्स है वो ए की तरफ अप्रोच कर रहा है। किसकी तरफ अप्रोच कर रहा है, ए की तरफ अप्रोच कर रहा है, जबकि ए पे है नहीं, एक्चुअल में ए पे है नहीं है, यानी कि इसके बहुत ही क्लोज पॉइंट होता है, ठीक है। ए कोई भी हो सकता है, जैसे पाँच हो लिया तो एक्स टेंस टू ए, क्या बोलेंगे इसको, एक्स टेंस टू फाइव, तो फाइव की तरफ अप्रोच कर रहा है, जैसे four point nine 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 ऐसे कुछ हो सकता है, बट फाइव एग्जैक्ट हमारा आंसर नहीं है, ठीक है। तो लिमिट हमें चेक करने के लिए मेन मुद्दा यहाँ पे क्या है हमारा, लिमिट की वैल्यू निकालना। फाइनाइट वैल्यू अगर आ गई तो तो क्या हो जाएगा, लिमिट एग्जिस्ट कर जाएगी और वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। अगर लिमिट फाइनाइट नहीं आई तो अलग अलग तरीके होंगे, हम वो हम चैप्टर में कंप्लीट हम सीखेंगे। जब जब आगे आगे एक्सरसाइज के साथ साथ बढ़ेंगे तो हर तरीकों को अच्छे से हम सीख लेंगे। तो यानी कि हमारा काम क्या है, फंक्शन जो गिवन होगा उसमें हम जो वैल्यू होगी हमारे पास एक्स टेंस टू ए, जो भी वैल्यू होगी उसमें अगर रखेंगे, वो वैल्यू अगर फाइनाइट वैल्यू देगी, क्या देगा, फाइनाइट वैल्यू देगा, तो आंसर क्या होगा, लिमिट एग्जिस्ट हो गई, अदरवाइज नहीं। और डेरिवेटिव पे हम बाद में लास्ट जो एक्सरसाइज होंगी वहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं अलजबरा ऑफ लिमिट। ये अलजबरा ऑफ लिमिट क्या अर्थ है? अलजबरा का अर्थ होता है एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। अगर जहाँ पे भी अलजबरा मिल जाए तो आप ये चीज़ समझ जाना कि क्या क्या हो रखा है वहाँ पे। एडिशन हो सकता है, सब्ट्रैक्शन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन।
उसके बाद हमें क्या क्या है इसका अर्थ अब समझते हैं। जैसे हमारे पास दो फंक्शन दिए हैं, एक तो एफ ऑफ एक्स दिया है और एक क्या दिया है, जी ऑफ एक्स। दोनों के बीच में कैसा साइन लगा है, प्लस का, और लिमिट हमने क्या लगा दी, एक्स टेंड्स टू ए। इसका अर्थ क्या है, लिमिट क्या होती है, ब्रेक कर देती है किस पे, एडिशन पे भी। यानी कि कैसे लिख सकते हैं इसको, limit x tends to a f of x plus limit x tends to a g of x. यानी कि अलजेब्रा में पहला पॉइंट हो गया क्लियर, किस पे, एडिशन पे। इसी तरह से दूसरा पॉइंट क्या होगा हमारे पास, सब्ट्रैक्शन का। जैसे limit x tends to a और f of x plus g of x. अब आप ये फिक्स ही नंबर मत रखना कि फंक्शन एफ ऑफ एक्स ही बोलते हैं या जी एक्स, कोई भी नाम दे सकते हो आप, एच एक्स, टी एक्स, कुछ भी दो। तो सब्ट्रैक्शन पे भी क्या होता है, सब्ट्रैक्शन का साइन लगा लेते हैं। सब्ट्रैक्शन पे भी लिमिट क्या होती है, ओपन हो जाती है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। Limit x tends to a f of x minus limit x tends to a g of x. इसी तरह से हम किस पे करेंगे, मल्टीप्लिकेशन पे और डिवीजन पे। यानी कि limit x tends to a f of x into g of x. तो इसको भी अगर ओपन करें तो क्या मिलेगा हमारे पास, limit x tends to a f of x into limit x tends to a g of x. ऐसे अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। लास्ट जो हमारा पॉइंट है वो है हमारे पास डिवीजन का, limit x tends to a f of x upon g of x. और साथ में ये कंडीशन हमें पता है, जब भी पी बाई क्यू फॉर्म आए तो हमें क्यू की फॉर्म क्या बतानी होती है, नॉट इक्वल टू जीरो। यानी कि यहाँ पे जी ऑफ एक्स फंक्शन ही क्या होगा, not equal to zero, zero के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो कैसे लगेगा, तो क्या होगा हमारे पास, limit x tends to a f of x upon क्या हो जाएगा, limit x tends to a g of x. ठीक है, अब एक इम्पोर्टेंट ऑपरेशन और सीख लेते हैं। जैसे कांस्टेंट है हमारे पास, limit x tends to a और सी, सी क्या है, सी आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट। ठीक है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट पे कभी भी लिमिट काम नहीं करती, यानी कि वैल्यू नहीं रख सकते। तो आंसर हमेशा क्या आता है, कांस्टेंट ही। जैसे हमारे पास ये ले लें, limit x tends to five, यानी कि पाँच को रिप्रेजेंट कर रहा है और थ्री पे पुट करना है, तो आंसर क्या रहेगा, हमेशा थ्री ही रहेगा, क्योंकि वैल्यू पुट ही नहीं हो सकती। यानी कि एक्स टेंड्स का अर्थ है आपके पास फंक्शन में जो भी वैल्यू है हमारे पास, हमने ये माना था कि limit हम मान लेते हैं एक्स टेंस टू फाइव और एक्स स्क्वेयर, तो इसका अर्थ क्या हुआ कि फंक्शन में x की जगह क्या रख दो, फाइव रख दो, यानी कि फाइव का स्क्वेयर करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव क्या है, एक फाइनाइट आंसर है। सो ये क्या होगा हमारे पास, लिमिट एग्जिस्ट कर गई, ठीक है, और यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। अब क्या है, अलग अलग मेथड है हमारे पास। Method of limit the rational function, अगर रेशनल फंक्शन में हो या फिर जो भी हो तो हम क्या क्या फंक्शन, किस तरह से फंक्शन को सोल्व कर सकते हैं, यहाँ करते हैं। जैसे हमारे पास हम लिमिट लगाएं, limit x tends to a put करें फंक्शन में, ठीक है, या तो हमारे क्या आ जाए इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म मिल जाए, या क्या मिल जाए जीरो बाई जीरो फॉर्म। ये नॉट एग्जिस्ट होता है, ये क्या होता है, नॉट एग्जिस्ट, ठीक है, ये एग्जिस्ट नहीं करता। तो एग्जिस्ट नहीं करता तो यानी कि हमें पता है लिमिट कब एग्जिस्ट करती है, जब फाइनाइट वैल्यू आए, फाइनाइट वैल्यू तभी तो एग्जिस्ट करता है। तो फाइनाइट वैल्यू के लिए हम अगर इस फॉर्म आ जाती है फंक्शन में वैल्यू रखने से, लिमिट रखने से, तो हम क्या करेंगे, अलग अलग मेथड यूज करेंगे। क्या करेंगे, पहला फैक्टराइज मेथड, यानी कि उस फंक्शन में जैसे हमारे पास x की पावर फोर माइनस का कितना हो जाए फोर, ठीक है, और x की पावर टू और अपॉन में कितना हो जाए x minus two, और लिमिट क्या हो जाए x tends to to. तो यहाँ रखेंगे तो फोर माइनस फोर और two minus two, zero by zero form होंगे। तो यहाँ से फैक्टर करेंगे, यानी कि इसमें कोई ना कोई रूल छुपा हुआ है तभी ये infinite by infinity by infinity form या जीरो बाई जीरो फॉर्म है। तो इसके फैक्टर बना दें एक्स माइनस टू और एक्स प्लस टू, और यहाँ से एक्स माइनस टू, तो एक्स माइनस टू से कैंसिल कर देंगे। तो अब लिमिट लगाएंगे, limit x tends to two, तो यहाँ टू रखेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो इस तरह से फैक्टर करना आ गया हमारे। इसके बाद हमारे पास सब्स्टिट्यूशन मेथड है। क्या करना है, यहाँ पुटिंग करना है हमें, ठीक है। कोई भी फंक्शन है अगर इसी तरह से अगर आ जाए तो पुट करना होगा। क्या होगा, फंक्शन अगर एफ ऑफ एक्स ए रखने से, limit x tends to a रखने से अगर क्या आ जाए इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म या जीरो बाई जीरो फॉर्म आ जाए, तो हमें क्या रूल अपनाना है सब्स्टिट्यूशन मेथड में कि पुट करेंगे। पुट जो फंक्शन में एक्स होता है उसकी जगह क्या रख देंगे, x plus a plus h रख देंगे। क्या रख देंगे, ए प्लस एच, और लिमिट क्या हो जाएगी अब हमारी, limit h tends to zero हो जाएगी, limit h tends to zero हो जाएगी। यानी कि ये फंक्शन है, यानी कि हमारे पास क्या होगा, अगर इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म बनी है, देखो यहाँ एक्स टेंस टू ए है, और जब हम एक्स की जगह क्या पुट कर देंगे, ए प्लस एच रख देंगे, तो हमारे पास एच क्या हो जाएगा, टेंस टू जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देखो एक्स की जगह यहाँ रखा हमारे पास x is equal to ए प्लस एच रखा था हमने, तो यहाँ से x की जगह हम a रख दें तो a is equal to a plus h, तो a से a cancel होके zero is equal to h, zero किसके इक्वल आ गया, h के। तो इसका मतलब क्या हुआ, h किसको टेंड कर रहा है, जीरो को टेंड कर रहा है। तो लिमिट बदल जाएगी जब पुटिंग मेथड लगाएंगे। तीसरा मेथड जो हमारा है वो क्या है, रेशनलाइज मेथड। ये कब लगेगा, जब आपके पास किस टाइप के क्वेश्चन होंगे, root of a plus x, ठीक है, minus root of a minus x upon में एच, या कुछ भी हो या एक्स हो, इस टाइप से कुछ दिया हो और लिमिट एक्स टेंड्स टू क्या दिया हो, जीरो दिया हो या फिर ए दिया हो, ठीक है, कुछ भी दिया है, यानी कि क्या बन जाए, इसकी फॉर्म क्या बनती हो फिर से, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म या जीरो बाई जीरो फॉर्म। तो हम क्या लगा देंगे इस पर, रेशनलाइज मेथड लगा देंगे, ठीक है। हमें पता है न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों का रेशनलाइज हो सकता है, तो हम क्या लगाएंगे यहाँ पे, रेशनलाइज मेथड। लास्ट है हमारे पास, वो क्या है, बाइनोमियल है, ठीक है, बाइनोमियल मेथड। बाइनोमियल हमारे पास क्या होता है, ए प्लस एक्स का एक मेथड होता है, ठीक है, पावर एन होती है। ये अगर क्वेश्चन आएगा तब हम इसके बारे में चर्चा कर लेंगे, ठीक है। अब आते हैं हम एक्सरसाइज पे। तो एक्सरसाइज में जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में फर्स्ट पार्ट क्या दिया है हमें, limit x tends to, limit x tends to one x की power three minus x square plus one, ठीक है। फर्स्ट पार्ट है हमारा ये। तो फर्स्ट पार्ट को करते हैं हम, क्या है, हम पहले डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे लिमिट की, अगर फाइनाइट वैल्यू है तो वही आंसर होगा। एक्स की जगह वन रख दो, इसका अर्थ है एक्स की जगह टेंड तो कर रहा है बट आपको पुट क्या करना है, एग्जैक्ट वैल्यू। तो यहाँ थ्री एक्स की पावर वन की पावर थ्री नेगेटिव वन की पावर टू प्लस वन, हमें पता है ये क्या आएगा, one minus one plus one cancel out होके आंसर क्या आ गया हमारे पास, वन आ गया, ठीक है। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में भी हमें क्या दिया है, limit x tends to minus one, ठीक है, और क्या रखा है, limit x tends to minus one, और क्या फंक्शन की वैल्यू क्या है, one plus x plus x square plus करते करते कहाँ तक जाना है हमें, एक्स की पावर टेन तक जाना है, प्लस एक्स की पावर टेन। तो यहाँ से हम, यहाँ से इसको समझना है हमें, यानी कि यहाँ लिमिट में तो वैल्यू एज it is रहेगी, यहाँ रखेंगे तो minus one plus minus one का स्क्वायर, फिर क्या आएगा माइनस वन की पावर थ्री, और करते करते लास्ट में प्लस माइनस वन की पावर क्या हो जाएगी, टेन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास अगर आगे बढ़े हम तो यहाँ से देखें तो क्या होगा, वन फिर माइनस वन, ये क्या आएगा प्लस वन, ये क्या आएगा माइनस वन, और करते करते क्या आएगा हमारे पास दस की पावर कितनी, माइनस वन की पावर टेन है तो क्या बन जाएगा प्लस का वन। अब यहाँ से देखें, इसी क्वेश्चन को यहाँ से देखें, यहाँ से इतना देखें तो हमें पता है यहाँ से क्या है वन टू थ्री फोर टेन तक है। इसका अर्थ हुआ एक वैल्यू क्या है इवन आएगी, एक ओड आएगी, तो यहाँ से ये सब क्या होते जाएंगे, कैंसिल होते जाएंगे लास्ट तक, बचेगा कौन, वन। तो हमारा आंसर क्या है वन, और वन क्या है एक फाइनाइट वैल्यू, तो लिमिट क्या होगी, एग्जिस्ट होगी, और यही इसका क्या है आंसर है। तो थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट में क्या है हमारे पास, limit, limit x tends to कितना दिया है हमारे पास वन, और क्या दिया फंक्शन एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस का फाइव, यानी कि हमें क्या करना है डायरेक्ट एक्स की जगह क्या रख देना है वन। तो क्या रखेंगे वन नेगेटिव वन का होल स्क्वायर प्लस का फाइव, तो यहाँ से वन वन क्या हो जाएगा कैंसिल होकर जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो, और आंसर क्या आ जाएगा फाइव। तो फाइनाइट आंसर है, तो लिमिट क्या होगी एग्जिस्ट होगी। नेक्स्ट पार्ट क्या हमारे पास, limit x tends to zero, क्या है limit x tends to zero, और किसकी फंक्शन क्या है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वन की power hundred, x square plus one की पावर हंड्रेड। तो हमें क्या करना है, एक्स की जगह क्या रखना है जीरो, तो रखेंगे तो जीरो की पावर टू प्लस वन और कंप्लीट की पावर हंड्रेड। तो यहाँ से देखें तो जीरो का जीरो ही रहेगा ये, ये मीन्स वन की पावर हंड्रेड, और वन की पावर हंड्रेड क्या होता है आंसर वन ही होता है। तो ये फाइनाइट है, फाइनाइट है तो यही हमारा क्या है आंसर है। फिफ्थ पार्ट जो है हमारे पास क्या है, limit x tends to zero, limit क्या दी है एक्स टेंड्स टू जीरो और टेन की पावर एन इंटू में एक्स प्लस में वन, और एन कहाँ से बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से, ठीक है, एन कहाँ से बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से। तो हमारा काम क्या है, सबसे पहले पुटिंग करना, एक्स की जगह जीरो रखेंगे तो टेन की power n into zero plus one, यानी कि एन की वैल्यू कुछ भी हो जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या रहेगा जीरो ही रहेगा, जीरो प्लस वन यानी कि क्या आंसर आएगा वन, और वन क्या है एक फाइनाइट वैल्यू, तो ये क्या हो गया एग्जिस्ट कर गया आंसर। लास्ट पार्ट है हमारे पास सिक्स्थ पार्ट क्या है, limit, limit x tends to कितना दिया हमारे पास नेगेटिव वन, और फंक्शन की वैल्यू क्या दी है हमारे को four x square plus two, four x square plus two, ठीक है, four x square plus two. तो हम फंक्शन में माइनस वन रखेंगे, फोर इंटू माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस का टू, इसको सोल्व करेंगे तो हमें पता है इवन पावर है तो क्या रहेगा one, four into one plus two यानी कि फोर प्लस टू कितना आ जाएगा सिक्स आंसर। ये भी क्या है कि फाइनाइट वैल्यू है, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, फर्स्ट पार्ट जो दिया है वो क्या दिया हमारे को, limit x tends to one और फंक्शन की वैल्यू क्या दी है हमें, x square plus one upon x plus hundred. ठीक है, तो वही बात हम पहले डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे, कितना मिलेगा हमारे को, लिमिट x की जगह वन रखेंगे तो वन का square one plus one upon one plus hundred, तो कितना मिल गया two upon one hundred one answer. तो ये भी एक क्या है, फाइनाइट वैल्यू आएगी और फाइनाइट वैल्यू है तो ये क्या है, लिमिट एग्जिस्ट कर गया। सो सेकंड पार्ट है हमारे पास, सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, तो यहाँ पे भी क्या है function limit x tends to zero, ये फंक्शन गिवन है, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ जीरो रखेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो की power zero four zero minus three into x की पावर जीरो क्या हो जाएगा, जीरो प्लस का टू अपॉन में क्या हो जाएगा, एक्स की पावर कितनी है थ्री, तो जीरो की power three zero minus five into zero की power two zero plus three into zero plus का वन। तो यहाँ से करेंगे तो ये वैल्यू क्या होगी जीरो, ऊपर बचा टू, ये तीनों वैल्यू क्या होगी जीरो, नीचे क्या बचा वन, यानी कि टू बाई वन, तो आंसर कितना आया टू, जो कि क्या है एक फाइनाइट वैल्यू है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट है हमारा, नेक्स्ट है हमारे पास limit x tends to three x square minus nine plus upon x plus two. तो यहाँ पे लिमिट रखेंगे, कितना रखेंगे थ्री, थ्री की power two minus nine upon कितना हो जाएगा हमारे पास थ्री प्लस टू, तो ये कितना मिलेगा nine minus nine upon five, ये कितना बन जाएगा कैंसिल होके जीरो, जीरो अपॉन फाइव, तो जीरो अपॉन फाइव क्या होगा जीरो ही आंसर होगा। ठीक है, तो फोर्थ पार्ट है हमारा, क्या दिया है limit x tends to zero root of one minus x और plus root of one plus ना वन माइनस एक्स और पहले क्या है वन प्लस एक्स, जीरो रखना है तो हमें पता है क्या रखेंगे, रूट ऑफ वन प्लस कितना हो जाएगा हमारे पास जीरो, फिर कितना हो जाएगा plus root of one minus क्या हो जाएगा जीरो, अपॉन में कितना हो जाएगा one plus zero, one plus zero, तो क्या बचेगा root of one plus root of one upon कितना वन। हमें पता है रूट ऑफ वन क्या होता है वन, रूट ऑफ वन क्या होता है वन, वन अपॉन वन यानी कि टू अपॉन वन, आंसर क्या आएगा टू आएगा। सो इस तरह से हमने दो क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम इतना ही करेंगे वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर आएंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें।